कक्षा छह गणित प्रश्नावली तीन दशमलव दो का दूसरा प्रश्न, बताइए कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है और कौन सा असत्य। ऑप्शन नंबर ए, तीन विषम संख्याओं का योग सम होता है। इसको हम चेक कर लेते हैं। एक विषम संख्या लेते हैं एक, दूसरी तीन, तीसरी पांच। इनका अगर हम योग निकालें, तीन और एक चार, चार और पांच नौ, तो इनका योग क्या है, एक विषम संख्या है और इसने कहा है कि सम होता है। इसका मतलब ये वाला ऑप्शन असत्य है। इसी तरीके से आप दूसरा एग्जाम्पल भी ले सकते हैं, पांच प्लस सात प्लस नौ, सात और पांच बारह, बारह और नौ इक्कीस, जो कि एक विषम संख्या है। ऑप्शन नंबर बी, दो विषम संख्याओं और एक सम संख्या का योग सम होता है। दो विषम संख्याएं हैं एक प्लस तीन और एक सम संख्या है दो, तो इनका योग तीन और एक चार और दो छह, एक सम संख्या है। इसका मतलब ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, सत्य ये हो जाएगा। अगला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, तीन विषम संख्याओं का गुणनफल विषम होता है। तीन विषम संख्याएं लेते हैं, एक गुणा तीन गुणा पांच, तो तीन एकम तीन और तीन पंजे पंद्रह, इनका गुणनफल क्या है, एक विषम संख्या है। ठीक है, इसका मतलब ये वाला कथन भी आपका क्या होगा, सत्य हो जाएगा। इसी तरीके से ऑप्शन नंबर डी, यदि किसी सम संख्या को दो से भाग दिया जाए तो भागफल सदैव विषम होता है। अगर किसी सम संख्या को, मान लीजिए एक सम संख्या है दो, इसको हमने भाग दिया दो से, ये कटेगा कितनी बार, चार बार। यहाँ पे तो क्या आया है, सम आया है, और इसने कहा है भाग देने पर सदैव क्या आता है, विषम आता है, हमेशा ही क्या आता है, विषम आता है। लेकिन हमारा आंसर किस में आया है, सम में। अगर आप छह को भाग देंगे दो से तो यहाँ पे ये कटेगा तीन बार, तो ये विषम है और ये सम है। इसका मतलब सम और विषम दोनों ही संख्याएं भागफल हो सकती हैं। तो ये वाला ऑप्शन आपका हो जाएगा असत्य। ऑप्शन नंबर ई, सभी अभाज्य संख्याएं विषम हैं। सभी अभाज्य संख्याएं विषम है। एक पॉइंट आपने पढ़ा होगा, दो एक ऐसी सम संख्या है जो अभाज्य भी है। ठीक है, तो यहाँ पे दो भी क्या होती है, अभाज्य संख्या होती है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, इसका मतलब सभी अभाज्य संख्याएं विषम नहीं है। तो ये वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। जिसने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देखा होगा वो लोग इन क्वेश्चंस को खुद ही सॉल्व कर लेंगे।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला ऑप्शन है एफ, अभाज्य संख्याओं के कोई गुणनखंड नहीं होंगे। भाई आपने पढ़ा होगा अभाज्य संख्या का गुणनखंड या तो एक होता है या तो वो संख्या स्वयं होती है। जैसे तीन है तो तीन को हम लिखते हैं तीन गुणा एक, तो इसके दो गुणनखंड होते हैं, एक तो संख्या स्वयं होती है और एक एक होता है। और इसने कहा है कि कोई भी गुणनखंड नहीं होता, तो ये वाला ऑप्शन आपका हो जाएगा असत्य। ऑप्शन नंबर जी, दो सं, दो अभाज्य संख्याओं का योग सदैव सम संख्या होती है। दो अभाज्य संख्याएं हैं, यहां पे लेते हैं तीन प्लस पांच, इनका योग क्या है आठ, तो इनका योग क्या आया सम संख्या, और इसने पूछा है सदैव सम होता है। अब आपको पता होगा एक अभाज्य संख्या दो भी है, इसके साथ अगर हम तीन ऐड करेंगे तो आंसर कितना आएगा पांच, जो कि क्या है विषम है। इसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा असत्य होगा। दो अभाज्य संख्याओं का योग सम और विषम दोनों ही हो सकता है। ध्यान से आप देखना, अगर आपने इंट्रोडक्शन परिचय वाला पार्ट पढ़ा है, तीन दशमलव दो से पहले के जो पॉइंट है वो आपने पढ़े हैं, तो आप इजीली इनको कर लेंगे। अगला ऑप्शन है एच, केवल दो ही एक सम अभाज्य संख्या है। बिल्कुल सही है, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि दो क्या है, सम संख्या भी है और सबसे छोटी अभाज्य संख्या भी है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या भी है। तो ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, सत्य। I option, सभी सम संख्याएं भाज्य होती हैं, भाज्य संख्याएं हैं। तो अभी अभी आपको बताया है कि दो क्या है, सम संख्या है और एक अभाज्य संख्या भी है। इसका मतलब ये वाला ऑप्शन आपका होगा असत्य। ऑप्शन नंबर जी, दो सम संख्याओं का गुणनफल सदैव सम होता है। दो सम संख्याएं हैं, दो गुणा दो बराबर क्या होगा चार, दो गुणा चार बराबर क्या होगा आठ, दो गुणा छह बराबर क्या होगा बारह। इसका मतलब ये है कि सभी जो सम संख्याओं का गुणनफल या दो सम संख्याओं का गुणनफल सदैव क्या होगा, सम होगा। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। तो प्रश्न संख्या दो का हल हमने कर लिया है। वीडियो को आपको लाइक और शेयर जरूर करना है। Signing out.